बेर दिद कोकेन बेर दिद कोकेन रखा हुआ है और उसको नाम दिया है पैबलो एसको बेर फिल्म का प्लोट बहुत सिंपल है एक कोकेन से भरा हुआ एरोपलेन ड्रग रन के लिए निकलता है लेकिन जॉर्जिया के शहर में क्रैश हो जाता है वहाँ पर एक भालू लगबग 2 क्रोड की वैल्यू का कोकेन खा लेता है अडिक्टिड होने के बाद और कोकीन पाने के चक्कर में फणी वॉयलेंस से भरीवी जर्नी पे वो निकल पड़ता है बीच में आने वाले हर इंसान को वो मार देता है फिल्म में कुछ सब प्लॉट्स भी हैं जहां पर अलग अलग जगह से लोग नैशनल पार्क की तरफ बढ़ रहे हैं उसके लिए आगे जाकर वो एक दूसरे से मिलेंगे और कैसे वो ये खतरनाक एपेक्स प्रिडेटर का सामना करेंगे ये देखने के लिए आपको फिल्म देखने पड़ेगी थेटर्स में इस फिल्म को आप कोई भी एक जेनर में फिट नहीं कर सकते ये स्क्रीन जैसी स्लैशर भी है जॉस जैसी होरर फिल्म भी है टर्मिनिटर जैसी एक्शन फिल्म भी है और hangover जैसी comedy film भी है फिल्म के positives की बात करें तो सबसे पहले चीज लिस्ट में होगी इसका entertainment factor movie कुछ भी social commentary करने का try नहीं करती बस आपको entertain करना चाहती है और ये दिखाती भी है ये action blood bath gore से भरीवी brutal film है बहुत unique तरीके से लोग मरते हुए दिखेंगे जो बोलना तो नहीं चीज़े पर काफी entertaining भी लगता है इसके साथ ये film बहुत funny भी है पूरा theater हसला था enjoy कर रहा था इस journey को ये film की rewatchability वाला factor बहुत आए है आप बार बार ये film देख सकते हैं अपने friends और colleagues के साथ film के negatives के बारे में बात करें तो वो होगा इसका plot जो काफी फैला हुआ है बहुत सारी चीज़ें फिल्म में fit करने की कोशिश की गई और इसलिए story धीली हो जाती है कुछ characters को ऐसे ही रखा हुआ है ताकि उनको आगे मार पाएं फिल्म में जहाँ जहाँ पर हमें beer दही देखने को मिलता वो सींध हमें drag लगने लगते हैं बोरिंग लगने लगते हैं और finally कुछ key moments और plot points को producers ने trailer में ही reveal कर दिया है जिसकी वज़े से film काफी predictable लगने लगती है overall लेकिन अगर इन कुछ flaws को overlook करें तो ये film awesome है और जानभूश कर ये film अपने आपको seriously नहीं लेती फिर्म को direct किया है Elizabeth Banks ने उन्होंने कमाल का काम किया है आज कल female directors बहुत अच्छा काम कर रही है जैसे हाली में आई Amazon के उपर फिर्म watcher की director Chloe Okuno ने किया उसका review भी हमने नीचे दिया है आप देख सकते हैं हमारा मानना है कि आपको cocaine bear अपने friends और colleagues के साथ theater में जरूर देखनी चाहिए बस kids यानि बच्चों को साथ लेकर ना जाएं क्योंकि उनके लिए बिल्कुल नहीं है खुन खराबा काफी है तो well friends ये था cocaine bear movie का review आपके लिए कोई thoughts हों तो comment में बताना अगर like, subscribe और notification bell दबाई है तो God bless you और अगर नहीं दबाया तो please दबा दीजिए और हमारे efforts को support और encourage दीजिए रिव्यू को funky films और Ray Liotta जिनकी ये आखरी film है उनके fans के साथ जरूर शेयर करें फिलाल के लिए मैं Jason Ravie विदा लेता हूँ Thank you, शुक्रिया और जैहिंद